आज का मारा टोपिक है एक्सलरेशन एक्सलरेशन किसी अब्जेक्ट की विलोस्टी गेन करने की कपैस्टिक को कहते हैं यानि कि एक अब्जेक्ट कितनी तेजी से विलोस्टी को गेन करता है इस कपैस्टिक को हम कहते हैं उस अब्जेक्ट का एक्सलरेशन तो इसमें आपने देखा कि यह जो गाड़ी है गलू कलरगी यह सबसे पहले इस पाइंट पे पहुंची है तो इसका मतलब यह है कि इसका तो acceleration है वो बाकि दोनों गाड़ियों से ज्यादा है तो इसका मतलब यह है इसका तो acceleration है वो भी इसके अंदर ज्यादा होगा acceleration is refined as the rate of change of velocity of a body यानि कि एक body के अंदर जो velocity change आती है एक unit time के अंदर उसको हम कहते हैं acceleration ठीक है अगर ज्यादा velocity change आएगी तो हम कहेंगे उसके अंदर acceleration है वो ज्यादा produce हुआ है और अगर कम velocity change होगी उसके अंदर तो उसका जो acceleration होगा वो गम produce होगा acceleration is equal to change in velocity divided by time taken acceleration is equal to final velocity minus initial velocity divided by time taken अब यहाँ पर यह जो change in velocity है इसको हमने यहाँ पर लिखती है final velocity minus initial velocity अब फ़र्द करें एक गारी 10 meter per second की velocity से move कर रही है तो अगर फट कर इसके velocity होगे तैन मेटर पर सैकड्स के बढ़के उसकी velocity हो जाती है 20 meter per second तो उसके जो initial velocity होगी 10 meter per second उसको हम कहेंगे initial velocity उसको independent करते है और जो उसकी 20 meter per second की velocity होजाएगी उसको हम नहीं कहेंगे final velocity उसको हम लिखते हैं VF से ठीक है तो final velocity की जंगा पर हम लिखेंगे VF और initial velocity की जंगा पर हम लिखेंगे VI और इस velocity में change आने के लिए जो time लगा है उसे हम कहते है time taken उसको represent करेंगे T से तो A is equal to acceleration, A is equal to VF minus VI divided by time ऐसा unit of acceleration is meter per second per second इसका जो ऐसा unit है वो है meter per second per second ठीक है या meter per second scale इसको बोलते हैं